जेल से बाहर आते ही खुशी दुवे ने सुनाई आप भी थी तो सुनने बालों की आखों से आसू टबक बड़े निर्दोश खुशी दुवे को क्यों किया गया इतना टॉर्चर अखले शादब भी साथ खड़े हुए विकास दुवे को लेकर खुशी ने जो कहा उसे आपक मुझे जेल भेज दिया मैंने पहली और आकरी बार अपनी शादी के दिन ही विकास दुवे को देखा था ये बातें जेल से रहा होने के बाद बापस अपने घर यानी माई के पहुँची खुशी दुवे ने कही हैं घर पहुँचते ही खुशी ने दहरी के पैर चुए इस से बाहरा आना पड़ा खुशी ने पत्रकारों से कहा उस राद मेरे पती अमर दुवे मेरे साथ ही थे पूरी घटना से ना तो उनका और ना उनके पती का कोई लेना देना था क्या विकास दुवे से अमर के संबन्ध थे इस सवाल पर खुशी ने कहा मुझे इस बारे में नहीं पता खुशी ने कहा कि ये 30 महीने जेल के अंदर मेरे जीवन के सबसे कठिन दिन थे परिवार और बकीलों का भी कहना है कि खुशी दुबे के खिलाफ पुलिस के पास कोई ठोस सबूत नहीं थे बावजू 17 धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया पुलिस ने खुशी की थाना छेतर के इस्पेक्टर और एसीपी फोर्स के साथ लगातार छेतर के आसपास राउंड लगाते नजर आए पुलिस की गाड़ी छेतर में आते ही लोगों को लगता था कि खुशी आ गई लेकिन देर रात खुशी जब घर पहुँची तो पूरा महला इखटा हो गय खुशी की मा गायतरी ने पत्रगारों से कहा कि खुशी निर्दोस थी इसलिए उसे कोर्ट से जमानत मिली है मुझे नयायले पर पूरा भरोसा है आगे भी हमें नयाय मिलेगा वहीं खुशी के अधिबकता शिवाकांत ने कहा कि पुलिस ने खुशी पर गंभीर धाराओं म मुगतमा दर्ज किया था मगर उसके पास कोई ठोस सबूत नहीं थे इसलिए खुशी को जमानत मिली है और आगे वह जरूर बायज़त बरी भी होगी नयायले पर हमें पूरा भरोसा है आपको बता दें कि शनिबार को अदालत से शाम लगबक चार बजे रहाई परवाना ज पूरा करने के बाद अधिवक्ता के साथ खुसी जेल से बाहर आई लगबक 10 मिनिट में ही अधिवक्ता शिवाकान दीचित की गाली में अपने परिजनों के साथ कानपूर नगर इस्थित अपने घर पर वुरबाना हो गए जिसके बाद वहाँ पत्रकारों ने उनसे तमाम सबाल पूछे